हेलो दोस्तों, मैं विनोद। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं प्रोफेशनल टैक्स ऑनलाइन किस तरह से पेमेंट किया जाता है। अगर आप प्रोफेशनल टैक्स के अंतर्गत आते हैं और आप चाहते हैं खुद ही ऑनलाइन प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करना, तो आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, जिससे कि आप भी घर बैठे अपने मोबाइल या कंप्यूटर से प्रोफेशनल टैक्स आसानी से पेमेंट कर सकते हैं कहीं जाए बिना। दोस्तों, सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। चलिए जानते हैं किस तरह से प्रोफेशनल टैक्स ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। सबसे पहले आप अपने फ़ोन या कंप्यूटर का गूगल का होम पेज खोल लीजिए। वहां पर आपको टाइप करना है e payment W B C O M T A X. मैं फिर से बता रहा हूं कि आपको टाइप करके सर्च करना है गूगल का e payment W B com tax करके आप सर्च कीजिए। सर्च करते ही आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं e payment W B com tax, ऊपर में W B com tax dot N I C dot in दिखा रहा है। आपको इस पर क्लिक करना है। ई पेमेंट पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं government of West Bengal directorate of commercial taxes का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं पीटी ई पेमेंट, नीचे GRIPS है। आपको प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करना है, इसके लिए एक अलग से दिया है पीटी ई पेमेंट, इस पर आप क्लिक कीजिए। पीटी ई पेमेंट पर क्लिक कीजिए। पीटी ई पेमेंट पर क्लिक करते ही आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं the West Bengal state tax on professional trade callings and employment rules 1979 professional tax e payment आ गया है। यहाँ पर आपको चूज करना है, देख सकते हैं यहाँ पर पे योर प्रोफेशनल टैक्स। आपको प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करने के लिए पेमेंट फॉर, पेमेंट फॉर आपके पास देख लेना है आपके पास क्या है। आपके प्रोफेशनल टैक्स जब बनाए थे प्रोफेशनल सर्टिफिकेट में देख लीजिए, अगर इनरोलमेंट नंबर है तो इनरोलमेंट नंबर पर क्लिक कीजिए, अगर रजिस्ट्रेशन नंबर है रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक कीजिए, गवर्नमेंट आईडी नंबर है तो गवर्नमेंट आईडी नंबर में क्लिक कीजिए, अनइनरोल्ड पर्सन है तो अनइनरोल्ड पर्सन में क्लिक कीजिए। मैं एग्जाम्पल के तौर से इनरोलमेंट नंबर चूज कर रहा हूँ। इनरोलमेंट पर क्लिक किया। इनरोलमेंट पर क्लिक करते ही देखिए नीचे दिखा रहा है इनरोलमेंट नंबर, मतलब आपका इनरोलमेंट नंबर क्या है प्रोफेशनल टैक्स का, वो डाल दीजिए। मैं अपना इनरोलमेंट नंबर डाल रहा हूं, आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालिएगा। डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट, सबमिट पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपके पास इनरोलमेंट डिटेल्स आ जाएगा, एप्लीकेंट्स का नाम, trade, email ID, address, mobile number, आपका सारा डिटेल्स यहाँ पर शो करेगा कि ये जो ये प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट कर रहे हैं ये आप ही का है या किसी और का, सारे डिटेल्स, आपका नाम, एप्लीकेंट का नाम, ट्रेड नेम, ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका एड्रेस, सारे चीज़ दिखाएगा। उसके बाद देखिए नीचे का जो सेक्शन है उसमें दिया है पेमेंट डिटेल्स। आपको पेमेंट डिटेल्स में इसको फिलअप करना है। देखिए पेमेंट मोड, पेमेंट मोड में आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, सेलेक्ट है, सेलेक्ट में क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए यहाँ दिखा रहा है net banking, counter payment, debit card, S B I e pay. मतलब आप प्रोफेशनल टैक्स नेट बैंकिंग के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। काउंटर पेमेंट, काउंटर पेमेंट मतलब आपने क्या किया है, यहाँ काउंटर पेमेंट चूज करेंगे तो आपके पास ये फिलअप करने के बाद आपके पास चालान आएगा और आप बैंक करना पड़ेगा, कौन सा बैंक में आप जमा करना चाहते हैं वो बैंक को चूज कीजिए। उसके बाद आपके पास चालान आएगा, ये चालान लेकर आपको बैंक जाना पड़ेगा। बैंक जाने के बाद वो पैसा आपको बैंक में जमा करना पड़ेगा। तो ये हो गया काउंटर पेमेंट। डेबिट कार्ड मतलब आप अपने डेबिट कार्ड से प्रोफेशनल टैक्स घर बैठे ही देख सक जमा कर सकते हैं, या एस बी आई ई पे आपके पास है तो एस बी आई ई पे से भी आप कर सकते हैं। तो उदाहरण के तौर से मैं मान के चलिए काउंटर पेमेंट चूज कर रहा हूं, मतलब मैं चाहता हूं कि अपना प्रोफेशनल टैक्स जाकर बैंक में काउंटर में पेमेंट करूं। आप डेबिट कार्ड भी चूज कर सकते हैं, ये आपके सहूलियत पर है। अगर आप चाहते हैं घर बैठे ही डेबिट कार्ड से पेमेंट कर देना तो डेबिट कार्ड से पेमेंट कर दीजिए और आपके पास जो जी आर एन नंबर आएगा वो जी आर एन नंबर को डाउनलोड करके रख लीजिए, वो आपका प्रोफेशनल टैक्स है। तो चलिए काउंटर पेमेंट किस तरह करेंगे मैं दिखा रहा हूँ। अब बैंक में जाकर अगर आपके पास डेबिट कार्ड भी नहीं है तो काउंटर पेमेंट पर आप क्लिक किए। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर दिखा रहा है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी में मतलब ईयरली पेमेंट करना है, हाफ ईयरली या मंथली। तो ये मैं अपना प्रोफेशनल टैक्स है ईयरली पेमेंट करता हूँ, ईयरली यहाँ चूज कर लिया। उसके बाद देखिए यहाँ दिखा रहा है ईयर ऑफ पेमेंट, कौन से साल के लिए पेमेंट करते हैं। यहाँ सेलेक्ट में क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप कौन सा साल के लिए प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करना चाहते हैं, कौन सा असेसमेंट के लिए। देखिए मैं 2020-21 का करना चाहता हूं तो 2020-21 को मैंने सेलेक्ट कर लिया। करने के बाद देखिए यहाँ पीरियड ऑटोमेटिक दिखाएगा, एक चार दो हज़ार बीस से इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक का पीरियड है। मैं जो ईयर ऑफ पेमेंट चूज किया 2020-2021 के लिए। उसके बाद आपको यहाँ चूज करना है कि annual gross income slab for year previous to selected year. आप जो ईयर चूज किए हैं 2020 से लेकर 2031 मार्च 2021 तक, उसके पहले मतलब प्रीवियस ईयर में, मतलब 2020 के पहले असेसमेंट ईयर में, फाइनेंशियल ईयर में आपने कितना टोटल इनकम किया है। यहाँ पर सिलेक्ट में क्लिक कीजिए। सिलेक्ट में क्लिक करने के बाद देखिए एक से लेकर सिक्सटी थाउजेंड तक, सिक्सटी थाउजेंड वन से लेकर सेवेंटी टू थाउजेंड तक आप जिस स्लैब में आते हैं, मतलब आपका इनकम प्रीवियस ईयर में जितना हुआ है वो किस स्लैब में आता है, वो स्लैब आप चूज कर लीजिए। मैं एग्जांपल के तौर से चूज कर रहा हूँ तीन लाख से पाँच लाख के बीच में, तीन लाख एक हजार से पाँच लाख का बीच में मैं चूज कर रहा हूँ, तीन लाख से पाँच लाख का बीच में। तो देखिए मेरा यहाँ पर दिखा रहा है आपका ऑटोमेटिक यहाँ दिखाएगा professional tax head of account and amount. Amount मैंने जो चूज किया है, मतलब मेरा जो इनकम है तीन लाख एक से लेकर पाँच लाख के भीतर में प्रीवियस ईयर था, तो उसका लिए मुझे इस साल जो प्रोफेशनल टैक्स पेमेंट करना है two thousand rupees, two thousand rupees. ये डिपेंड करता है आपका इनकम पर, आप अपना इनकम चूज कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल सा पे में क्लिक करना है। पे में क्लिक कीजिए। पे में क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर दिखाएगा opted tax is minimum, are all the given information correct, if so click yes to proceed for the payment. यहाँ पर जो डिटेल्स डाले हैं दो हज़ार रुपये, मतलब आपका स्लैब सही है, आपका दो हज़ार रुपया का टैक्स लाइबल बनता है, आप पेमेंट करना चाहते हैं सही है तो यस कीजिए। अगर आप चाहते हैं नहीं ये गलत है तो नो करके फिर से आपको फिलअप करना पड़ेगा। उसके बाद देखिएगा आपके पास यस करने के बाद आपके पास बैंक दिखाएगा, कौन सा बैंक के थ्रू आप पेमेंट करना चाहते हैं, वो बैंक को आप बैंक चूज कर लीजिए। करने के बाद आपको ओके कीजिए। ओके करने के बाद देखिएगा आपके पास चालान जनरेट होगा, जीआरएन आएगा। जीआरएन को आप लिख के रख सकते हैं या डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद देखिएगा कि आपके पास चालान जनरेट हो जाएगा। उस चालान को आप प्रिंट आउट निकाल लीजिए, दो कॉपी, दो कॉपी आपको बैंक में ले जाना है, एक कॉपी बैंक ले लेंगे जमा और एक कॉपी आप एक्नॉलेजमेंट करके दे देगा। उसमें जैसे ही चालान आपके पास आएगा, चालान में दिखाएगा नॉट पेमेंट, आपने जो टैक्स जो पे किया है वो अभी तक पेमेंट नहीं हुआ है। बैंक में पैसा जमा करने या चेक से जमा कीजिए या कैश से जमा कीजिए, वो बैंक में जमा करने के कुछ दिन के बाद चेक कीजिएगा आपका जीआरएन नंबर से, तो वो आपका पेमेंट का स्टेटस दिखाएगा सक्सेसफुली पेमेंट हो गया है। या अगर आप डेबिट कार्ड से करेंगे तो संग संग दिखाएगा कि आपका पेमेंट हो गया। तो दोस्तों आज आपने देखा किस तरह से प्रोफेशनल टैक्स ऑनलाइन घर बैठे ही आप जमा कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you for watching my video.